अस्सलाम वालेकुम, welcome to Alina's cooking and blog. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की Recipe. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Ramadan Special में आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़े की aloousabzi, जिसे बनाने के लिए हमने लिए हैं 250 ग्राम आलू, जिनका छिलका उतार कर हमने काट लिया है और पानी डाल के रख दिया है। 100 ग्राम लिया है कुकिंग ऑयल, 1 टीस्पून लिया है ज़ीरा, 1 टीस्पून ली है लहसुन अदरक की पेस्ट, 1 टीस्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च powder, half teaspoon crush chilli. आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से मसाला जात कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 2 खाने के चम्मच हमने ली है कसूरी मेथी, 3 अदद ली हैं हरी मिर्चें और 1 अदद लिया है बड़े साइज़ का प्याज। सबसे पहले हम कढ़ाई में जो कुकिंग ऑयल लिया है वो डाल देंगे। 100 मिली लिया है, ज़्यादा कुकिंग ऑयल नहीं डालेंगे। और 1 टीस्पून जो हमने ज़ीरा लिया है वो डाल के तकरीबन 1 मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे। और अब हमने जो 1 अदद प्याज लिया था वो भी डाल देंगे और इसे हम फ्राई करेंगे। इसे ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा फ्राई करना है जिससे थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए। प्याज जब भी खाना बनाएं तो प्याज को ब्राउन नहीं करना, ब्राउन करने से खाने का टेस्ट जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाता है। 3 अदद जो हरी मिर्चें ली थी हमने वो भी डाल दी हैं और देखें बहुत प्यारा सा कलर आ गया। 1 टीस्पून जो लहसुन अदरक की पेस्ट ली थी वो भी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और प्याज का कलर देखें बहुत ही अच्छा आया है, बिल्कुल लाइट ब्राउन सा। लहसुन भी हमारा फ्राई हो गया। अब हमने जो आलू पानी में भिगो कर रखे थे पानी को निकाल देंगे और आलू को हम ऐड कर देंगे। तकरीबन 2 मिनट के लिए हम आलूओं को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अब हमने जितने भी मसाला जात लिए थे वो डाल देंगे और मसाला जात डालने के बाद हम अच्छी तरह से मसालों को और आलूओं को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। आलूओं की बुनाई हमारी हो चुकी है। अब हम इसमें 150 मिली के बराबर यानी कि आधा कप पानी डाल देंगे और 10 मिनट के लिए ढक कर हल्की आंच पर पकाएंगे।
दस मिनट हो चुके हैं और बहुत ही मज़े की aloousabzi हमारी बनकर तैयार है। हमने जो सूखी मेथी यानी कि कसूरी मेथी ली थी वो डाल देंगे। आप चाहें तो हरा धनिया भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सूखी मेथी डालने से आलूओं का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बहुत ही मज़े की और आसान आलू की Recipe हमारी बनकर तैयार है। आप इसे सहरी में पराठों के साथ खाएं या सूखी रोटी के साथ खाएं तो ये बहुत ही टेस्टी और आसान Recipe है। तो प्लीज़ बताइएगा कि आपको कैसी लगी हमारी आज की Recipe। नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़।